हेलो एवरीवन, इस वीडियो में देखेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। कुछ समीकरण किसी विशिष्ट प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर हल ना किए गए समीकरण का उत्तर ज्ञात कीजिए। तो देखिए 30 और 12 को मल्टीप्लाई करेंगे 14 कभी आएगा नहीं आएगा, तो इसको कुछ भी करके आपको मल्टीप्लाई की जगह प्लस कर सकते हैं या भाग कर सकते हैं। आपको लाना कितना है 42। तो देखिए क्या करेंगे, ये जो मल्टीप्लाई का है चिन्ह यहाँ पे प्लस कर लेंगे, तीस और तीस और बारह को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा बयालीस, बयालीस को तीन से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा चौदह। तो यहाँ पे दिया गया है चौदह, फोर्टीन। अब देखिए यहाँ पचहत्तर और प्लस पंद्रह कर लेंगे, पच पचहत्तर और पंद्रह कितना आ जाएगा नब्बे, नब्बे को भी तीन से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा तीस, यहाँ दिया गया है तीस। अब देखिए ये दोनों नंबर को जोड़ लेंगे, छियासठ और पंद्रह को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा इक्यासी, इक्यासी को तीन से भाग दे देंगे सत्ताईस दिया इक्यासी होता है, तो कितना आंसर आ जाएगा सतास सत्ताईस, सत्ताईस देखिए ऑप्शन नंबर बी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से विषम को चुनिए। तो यहाँ देखिए ध्यान से आपको ध्यान देना है, लाल, हरा, नीला और काला रंग में क्या अंतर कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तब कैसे करेंगे, देखिए इसमें से क्या होता है प्राथमिक रंग होता है, तो ये आपको याद रखना होगा। प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं, लाल रंग होते हैं, हरा रंग होते हैं और नीला रंग होते हैं, और ये काला अलग रंग होता है। तो प्राथमिक रंग रंग के बाद तीनों आ जाता है, तो इसीलिए ये अलग विषम चुनने बोल रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, ये विषम होगा, अलग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात कीजिए, लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, फाइंड द मिसिंग नंबर, यही होगा। तो देखिए क्या यहाँ पे कुछ भी करके आपको 120 और 150 करके यहाँ क्वेश्चन मार्क पे आंसर लाना है, 100 और 90 को कुछ भी करके 110 लाना है, और 60 और 40 को कुछ भी करके 80 लाना है। तो चलिए आपको हम बताते हैं। देखिए इसमें से यहाँ से देखिए क्या करेंगे, पूरा आपको बताएंगे। पहले आप जो तरीका सोच सकते हैं सोच सकते हैं। देखिए क्या करना है, 60 और यहाँ से अंतर देखना है, ये 60 जो है, 60 और 20 का अंतर, ये 60 और 40 का अंतर कितना हो जाएगा 20, 20 आ गया। ये 60 और 20 अंतर जो आया जोड़ लेंगे कितना 80, तो ये 80 यहाँ पे देखिए है। अब देखिए ये दोनों का अंतर कितना है 10 का, तो ये 100 में 10 जोड़ लेंगे, 100 में 10 जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 110 आ जाएगा। अब यहाँ अंतर कितने का है 30 का अंतर है, 120 में 30 जोड़ लेंगे कितना आना चाहिए 150, 150 ऑप्शन में है नहीं है, तब इस तरीका से नहीं बनाएंगे। तब देखिए कौन तरीका इसमें अपनाएंगे, कोई भी नहीं लगेगा। तब क्या करना है, यहाँ पे जोड़ करना है, सभी अंक का जोड़ करना है। देखिए 150, 90 और 40 सभी अंक को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 280।
यहाँ पे देख कितना आ जाएगा 280। उसी प्रकार 120 और 100 और 60 को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 280। तो यहाँ देखिए 110 और 80 को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा दो सौ, दो सौ अस्सी आना चाहिए। तो ये एक सौ न, एक सौ नब्बे आ जाएगा, दो सौ अस्सी आना चाहिए। तो 280 लाने के लिए ये नंबर को जोड़ के क्या करेंगे, घटा लेंगे। तो ये नंबर को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 190। तो 280 में 190 घटा लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा कितना आ जाएगा 90। 90 देखिए ऑप्शन नंबर डी में है। ये देखिए यहाँ से घटाएंगे और वही नंबर में 280 सभी का जोड़ होगा तो उसमें से घटा लेंगे तो आंसर आ जाएगा। या आपको सोचना पड़ेगा कि कैसे आ जाएगा, तो यहाँ से आसानी से घटा के ला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा। तो 2 से 10 कैसे आया, देखिए 2 मल्टीप्लाई 5 किया है, फिर 10 मल्टीप्लाई 4 किया है, मतलब 10 गुना 4 किया है, यहाँ से 4 किया है, उसके बाद 4 तिया 12, उसके बाद 120 से बाद कितना आ गया 240, कितना किया है 2 गुना किया है। तो देखिए 5 किया, 4 गुना किया, फिर 3 गुना किया, फिर 2 गुना, इसका मतलब आगे कितना गुना हो जाएगा 1 गुना। 240 में 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, गुना करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा 240 ही आएगा। 240 ऑप्शन नंबर डी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है। यदि 1 फरवरी 1920 को बृहस्पतिवार था तो 5 मार्च 1920 को कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले फरवरी माह में कैसे ध्यान देंगे कि 29 दिन होगा या 28 दिन होगा। तो यहाँ देखिए भाग लग जाएगा 1920 और 4 से ये अगर भाग लग जा, लग जाता है तो क्या हो जाएगा फरवरी 29 दिन का होगा। तो 4 से भाग लगाने का भी तरीका बता दिए हैं कि अगर यहाँ पे 2 अंक जो है 4 से भाग लग जाता है तो वह क्या हो जाएगा 4 से भाग होगा। तो ये क्या होगा, फरवरी कौन सा दिन हो जाएगा 29 दिन का। तो 1 फरवरी है, जितना दिन बोले 29 फरवरी है तो 29 फरवरी में एक दिन घटाएंगे, यहाँ जो एक दिन दिया गया। अगर यहाँ फरवरी के जगह मार्च रहता और 30 रहता या 31 रहता, जो भी दिन रहे तो उसमें से यहाँ जितना दिन देगा उसमें से उस महीने में घटाना है। 29 दिन में एक दिन घटा लेंगे कितना आ जाएगा 28 दिन। अब देखिए मार्च है तो फरवरी के बाद मार्च हो जाता है तो मार्च कितना दिया गया 5 मार्च। तो इस जगह क्या करेंगे 5 मार्च इसमें जोड़ लेंगे, कितना आ जाएगा 33 आ जाएगा। 33 को 7 से भाग दे देंगे तो देखिए यहाँ से आपको 33 को इधर 33 को 7 से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा सात पचे सात पचे पै सात चौके अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस हो जाता है। तो यहाँ से सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस यहाँ से कितना शेष बच जाएगा, पाँच शेष बच जाएगा। तो यही शेष से ही मतलब है, पाँच शेष जो बचा शेष से ही मतलब है। बृहस्पतिवार में पाँच दिन जोड़ लेंगे। बृहस्पतिवार के बाद कौन सा हो जाएगा, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, उसके बाद कौन सा हो जाएगा, मंगलवार। देखिए एक दो तीन चार और पाँच, पांचवा दिन कौन सा आ रहा है, मंगलवार। मंगलवार सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्याओं का चयन कीजिए। देखिए चार सात क्वेश्चन मार्क दस तेरह पंद्रह क्वेश्चन मार्क और उन्नीस है, तो दो जगह क्वेश्चन मार्क है। तो देखिए कैसे बनाना है, ये नंबर को क्या किया है, ये नंबर चार और तीन अंतर कितना है, तीन का है। चार और सात में अंतर तीन का है, तो यहाँ से देखिए अंतर कितने का है, दो, यहाँ से अंतर यहाँ भी तीन का है और ये अंतर कितने का है, दो का। तो यहाँ से प्लस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देखिए नौ सात के यहाँ से तीन का अंतर है, तो यहाँ नौ आना चाहिए, नौ आना चाहिए इस जगह क्वेश्चन मार्क, तभी तो यहाँ प्लस वन होगा, क्योंकि यहाँ प्लस वन हो रहा था। तो यहाँ कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये यहाँ से प्लस वन हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, नाइन। और इस जगह कितना हो जाएगा, पंद्रह के बाद यहाँ फिर से प्लस वन हो जाएगा, तो इसके जगह कितना हो जाएगा, सोलह। और यहाँ कितना दिया गया, उन्नीस। तो कौन कौन सा अक्षर यहाँ पे हो जाएगा, नौ और सोलह। नौ और सोलह देखिए ऑप्शन नंबर ए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, उस शब्द को चुने जो समूह में दूसरे शब्दों के समान नहीं है। तो देखिए यहाँ अलग चुनना है, सोना, लोहा, कांसा और चांदी। देखिए ये हमेशा लोहा, सोना प्योर होता है, मतलब किसी का मिश्र धातु नहीं है। लोहा भी किसी का मिश्र धातु नहीं है और चांदी भी किसी का मिश्र धातु नहीं है। कांसा मिश्र धातु है, इसीलिए ये अलग होगा। किसका किसका, तांबा और टीन का होता है मिश्र धातु कांसा। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी सांकेतिक भाषा में किंग को P R M A T लिखा जाए तो एम एन को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए यहाँ क्या किया है, के आई किंग को देखिए के I N G लिखा है, के I N N और जी लिखा है। तो इसको क्या लिखा है, पी आर एम टी। तो जो लोग ए बी सी डी का अपोजिट नहीं याद किए हैं तो कैसे ही इसको लिख सकते हैं। देखिए हमेशा आपको क्या करना है, याद नहीं रहे तब क्या करेंगे, देखिए ए बी सी डी, मतलब आपको क्या करना है, तेरह अक्षर, छब्बीस अक्षर होता है तो तेरह अक्षर तक लिखना है। उसके बाद नीचे से A B C D E F G H I J K L M, M के बाद N O P Q R S T ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पे ऊपर में तेरह अक्षर और नीचे में लिख देंगे तो उसी का उल्टा हो जाएगा। तो देखिए के का उल्टा पी होता है, आई का उल्टा आर होता है, एन का उल्टा एम होता है और जी का उल्टा टी होता है। तो मेन का उल्टा क्या हो जाएगा, एम ए एन। तो एन का उल्टा क्या होता है, एम या एम का उल्टा एन, तो यहाँ से हो जाएगा एम, इस जगह हो जाएगा एम। ए का उल्टा कितना होता है, जेड, यहाँ से उल्टा लिखेंगे तो ये जेड पे आ जाएगा और एम का उल्टा होता है एन। तो एन जेड एम किस ऑप्शन में है, N Z M option number B में है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित आरेख में से कौन सा आरेख विज्ञान, गणित और जंतु शास्त्र के बीच को संबंध को दर्शाता है? तो ये विज्ञान जो है, विज्ञान और जंतु शास्त्र से संबंध है। विज्ञान के अंतर्गत ही जंतु शास्त्र आता है और मैथ ये गणित जो है अलग होता है। तो वेन डायग्राम कैसा बनाएंगे, ये विज्ञान का बनाएंगे, विज्ञान के अंदर ही जंतु शास्त्र आएगा और गणित क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, इस प्रकार से हो जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन आपको चेक करना है, खोजना है किस ऑप्शन में है, option number option number A में है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान से देखना है। बी ए का भाई है, डी का पिता सी है, बी की माता ई है और ए और डी भाई है, तो ई का सी से क्या रिश्ता है? तो यहाँ से बी ए का भाई है तो क्या करेंगे, जब भी यहाँ हो जाएगा तो इस जगह लिखेंगे बी ए का भाई है, ए का भाई है, तो इसका क्लियर नहीं है तो ये भाई है तो ये इसको प्लस में दर्शाएंगे और बराबर में हो जाएगा, यहाँ पे भाई है तो। अब देखिए भाई है बहन है ये नहीं दर्शाया है तो यहाँ पे प्लस माइनस नहीं देखना है। अब देखेंगे डी का पिता सी है तो इसमें से डी और सी नहीं पता चल रहा है तो इसको छोड़ देंगे अभी। बी की माता ई है, यहाँ जो है बी इसकी माता ई है तो यहाँ पे ई लिखेंगे और ई को क्या माइनस से डिनोट करेंगे, माता है जो। और ए डी का भाई है, ए जो है डी का भाई है, ए और डी का भाई है तो ये भी प्लस हो जाएगा क्योंकि डी का भाई है, ये भाई है, तो ई का सी से क्या संबंध है? तो देखिए यहाँ से क्या है, आगे देखिए डी का पिता, अब यहाँ से हो रहा है डी का पिता सी है, ये जो डी है ये डी का पिता सी है, डी का पिता सी इसके ऊपर हो जाएगा, ये पिता हो जाएगा, प्लस इसको लिखेंगे पिता हो जाएगा। तो ई से सी का रिश्ता क्या है, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, सभी भाई हो जाएगा, और ई और सी से रिश्ता क्या हो जाएगा, पत्नी का, तो पत्नी देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया गया। चैनल पर पहली बार विजिट करें तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।